नमस्कार दोस्तों, आज के रेट में अपन बात करेंगे Ircon international की वंस अगेन। दोस्तों आज के रेट की अगर बात की जाए तो एक परसेंट के ऊपर का अपसाइड अभी फिलहाल देखने को मिल रहा है। तो आगे की क्या रणनीति अभी यहाँ पर होनी चाहिए दोस्तों चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग, उसको डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो अभी मैंने ओपन किया है टू आवर्स का टाइम फ्रेम का चार्ट, और टू आवर्स के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पर देखा जाए तो इससे पहले कहाँ से लगातार गिरावट देखने को मिल रही थी दोस्तों, ऑलमोस्ट 280 के लेवल से बड़ा सेल ऑफ आया था बड़ी तेजी के बाद। जैसे स्टॉक ने 180 के ऊपर ब्रेकआउट दिया था, जो कि इसका 52 वीक हाई था, काफ़ी दिनों तक कंसोलिडेट हुआ, उसके बाद ब्रेकआउट के बाद बड़ी बाइंग देखने को मिली थी। और जब सेल ऑफ आया दोस्तों तो ऑलमोस्ट 190 के लेवल से अभी बड़ी बाइंग के साथ स्टॉक कंसोलिडेशन फेस कर रहा है इसी रेंज में। तो मेजर सपोर्ट लेवल क्या रहेगा अभी नीचे की और जिसके ऊपर स्टॉक सस्टेन कर रहा है 220 का लेवल, अभी जहाँ से दोस्तों गिरावट के साथ बाइंग देखने को मिली है तो 220 का लेवल एक अगर शॉर्ट टर्म व्यू से आपने एंट्री बनाई है तो 220 का लेवल एक क्रूशियल सपोर्ट का काम करेगा। और सबसे आखिरी सपोर्ट लेवल की अगर बात की जाए तो वो रहेगा दोस्तों 190 का लेवल। मतलब अगर आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है तो इसके नीचे जब तक स्टॉक ब्रेकडाउन नहीं करता तब तक यहाँ से अभी पैनिक होने जैसी सिचुएशन नहीं बन रही है। ऊपर की ओर ही सस्टेन कर रहा है, इस रेंज को ब्रेकआउट दे सकता है। कहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है दोस्तों, ऑलमोस्ट 240 के लेवल पर। तो मेजर रेजिस्टेंस का काम कौन सा लेवल करेगा अभी, 240 का लेवल। 240 के ऊपर भी अगर यहाँ से ब्रेकआउट देता है तो बड़ी buying two hours time frame के अकॉर्डिंग देखने को मिल सकती है। अगर यहाँ पर 15 मिनट के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए दोस्तों चार्ट पैटर्न को, तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग भी हाइयर हाई पैटर्न बन रहा है अभी 220 के लेवल से। डिप पे बाइंग ऊपर की ओर ब्रेकआउट दे रहा है, तो टेक्निकली बुलिश टू आवर्स के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग भी देखने को मिल रहा है और 15 मिनट के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग भी देखने को मिल रहा है। तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग भी ये जो रिसेंट हाई है जहाँ से बड़ा सेल ऑफ आया था, ये मेजर रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो इसी लेवल पर नज़र रखना है। कल की डेट में भी अगर 240 के ऊपर ब्रेकआउट होता है तो बड़ी बाइंग देखने को मिल सकती है। तो चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग दोस्तों और अपसाइड की संभावना Ircon international में बनी हुई है। वैसे बाय सेल या होल्ड की कोई सलाह नहीं है, वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। धन्यवाद।